Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा केबल knitting पैटर्न। इस design को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं, लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, gents half sweater, full sweater में, बच्चों के sweater में डाल सकते हैं। तो देखिए आगे की साइड से ये इस तरह से दिखता है और पीछे की साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस design को बनाने के लिए जो Fande चाहिए होंगे वो 16 के मल्टीपल से होंगे, यानी कि 16 Fande, 16 Fande, 16 Fande. इसी तरह से आपने एंड तक 16-16 Fande रखते हुए जाना है और 4 Fande एक्स्ट्रा रखेंगे। 2 Fande साइड में design को इक्वल करने के लिए, 2 Fande ही ए स्टिच के लिए रखेंगे। और ये जो design है टोटल 8 रॉ का ही design है। तो चलिए फैन बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर 20 Fande लिए हैं, 16 Fande इसके पैटर्न के हिसाब से लिए हैं, प्लस 2 Fande एक्स्ट्रा लिए हैं साइड में design को इक्वल करने के लिए, और 2 Fande ही ए स्टिच के लिए लिए हैं। और नीचे से बेस देने के लिए 2 रॉ उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो चलिए बनाते हैं पहली रॉ सीधी साइड। ए स्टिच स्लिप करेंगे, धागा आगे करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। 2 Fande उल्टे, 1 2, धागा पीछे, 3 Fande सीधे, 1 2 3। आगे की साइड से 2 फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, 2 Fande उल्टे, 1 2, जाई डालेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा सीधा। बैक लूप से 2 फंदों का एक फंदा बनाएंगे, 3 Fande सीधे, 1 2 3। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने 2 Fande उल्टे बनाए, 3 Fande सीधे, 2 फंदों का एक फंदा बनाया, आगे की साइड से एक फंदा सीधा, जाई डाली, 2 Fande उल्टे, जाई डाली, एक फंदा सीधा, 2 फंदों का एक फंदा बैक लूप से बनाया, 3 Fande सीधे। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करते हुए जाएंगे और लास्ट में हमारे पास 3 Fande बचेंगे। धागा आगे, 2 Fande उल्टे, 1 2, ऐसे सीधा बना लेंगे। पहली रॉ कंप्लीट हो गई है। दूसरी रॉ है और रॉन्ग साइड है, उल्टी रॉ। इस रॉ में हर बार सीधे Fande सीधे, उल्टे Fande उल्टे और जाली वाले Fande उल्टे बनाएंगे। 2 Fande सीधे, 1 2, 6 Fande उल्टे, 1 2, तीन, चार, पाँच, छः। दो फंदे सीधे, एक, दो, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, स्टिच उल्टा बना लेंगे। तीसरी रो है और सीधी साइड है, ए स्टिच स्लिप करेंगे, धागा आगे करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, धागा आगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए, दो फंदे सीधे, दो फंदों का एक फंदा बनाया, एक फंदा सीधा, जाई डाली, एक फंदा सीधा, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा, जाई डाली, एक फंदा सीधा, दो फंदों का एक फंदा बनाया, दो फंदे सीधे। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे और लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एस्टिच सीधा बना लेंगे। तीसरी रो कंप्लीट हो गई है। चौथी रो है रॉन्ग साइड, फिर से रो सेकंड की तरह ही बुनेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, दो फंदे सीधे, एक, दो, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, एक, दो, ए स्टिच उल्टा बना लेंगे। पांचवी रो है और सीधी साइड है, ए स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एक फंदा सीधा, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, दो फंदे उल्टे, एक, दो, दो फंदे सीधे, एक, दो। जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा। ये देखिए यहाँ पर हमने दो फंदे उल्टे बनाए, एक फंदा सीधा, दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा, जाई डाली, दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, दो फंदे सीधे, जाई डाली, एक फंदा सीधा, दो फंदों का एक फंदा, एक फंदा सीधा बुना। फिर से इस पैटर्न को बार बार रिपीट करेंगे और लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एस्टे सीधा बना लेंगे। तो देखिए पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी रो है रॉन्ग साइड, रो सेकंड की तरह ही बुनेंगे। दो फंदे सीधे, एक, दो, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। फिर से दो फंदे सीधे, एक, दो, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, एक, दो, एस्टिच उल्टा बना लेंगे। सातवीं रो है और सीधी साइड है, एस्टिच स्लिप करेंगे, धागा आगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो फंदे उल्टे, एक, दो, धागा पीछे, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, दो फंदे उल्टे, एक, दो, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, जाई डालेंगे, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए, दो फंदों का एक फंदा बनाया, एक फंदा सीधा, जाई डाली, तीन फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, जाई डाली, एक फंदा सीधा, दो फंदों का एक फंदा। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करते हुए जाएंगे और लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे उल्टे, ऐसे सीधा बना लेंगे। सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रो है और रॉन्ग साइड है, ऐसे स्लिप करेंगे, फिर से रो सेकंड की तरह ही बुनेंगे। दो फंदे सीधे, एक, दो, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। दो फंदे सीधे, एक, दो, छः फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। लास्ट में दो फंदे सीधे, एक, दो, ए स्टिच उल्टा बना लेंगे। तो देखिए एट्थ रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। तो एक बार देखिए, first row right side, as stitch slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। दो फंदे उल्टे, एक, दो, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, जाई डालेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा सीधा, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे और लास्ट में तीन फंदे बचेंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, एस्टे सीधा बना लेंगे। तो देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है। तो ऐसे ही बार-बार हम इसकी one two eight row repeat करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। ये देखिए, इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को लाइक करना, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं ऐसे ही और नए नए पैटर्न्स के साथ। Till then bye bye friend.